नमस्कार दोस्तों रोजाना राश्यूपल दगने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों आपकी रास्ते से जुड़े सभी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुँश के और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उ दोस्तों अब बात करते हैं याश्मी गराओं की तुदिकेशी होंगी क्या-क्या योग बनेंगे और इन शभी का शराप की राश्यू पर क्या होगा किन-किन्चेयों को लेकर याश्मी आपको श्राव धन्य नहोंगा और कौन-कौन शे कार्या अखिर आपके लिए भाग चालेगा तो आई दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों इंदिन गुरु वार का दिर रहेगा क्रिश्ण पर्च की तृतिया अतिति रहेगी और अनुराधा नाम का जिदिन नचत रहेगा दोस्तों योग की बात करें तो इस दिन वरी यान नाम की योग शुभा की 11 बचकर और चलमाइदन बिरिक्षी राशी पर शंचार करेगा। चमा वीरों का गुन होता है। दोस्तों यदि कोई दुर्वल मानव तुम्हारा अपमान करें तो उससे चमा कर दो क्योंकि चमा करना ही वीरों का काम है पर उन्तु यदि अपमान करने वाला बलवान हो तो उसको अवश्च दंड़ दो। चमा का मतलब है कि जो बीद गया उसे जाने दो दोस्तों कमजोर व्यक्ति कभी छमा नहीं कर सकता छमा करना शक्तिसाली व्यक्ति का गुन है जब आप माप करते हैं तब भूत को नहीं बदलते लेकिन आप निश्चित रूप से भष को बदल देते हैं अपने दूस्मनों को छमा कर दीजिए पर कभी उनके न करते हैं आज की राशीफल की देनी राशीफल दोस्तों कुछ शमय से अस्त वैस्त हुवी चीजें यश में पुना वैस्तित होना शुरू हो जाएंगी वैस्ता के बावजुद भी अपने परिवार वपिर शमंद्यों के साथ कुछ शमय जरूर वैस्तित करें इससे आप अप रखें कि बिरोधी लोग यसमें जलंग की भावना से आपकी बदनामी और पर जूठा आरूप लगाने जैसी हरकत भी कर सकता है शमस्या को दोस्तों यसमें आपको गुस्तिक के बजाए शांतिपूर तरीके से हल करने का प्रयाश करना चाहिए यह आपके समझदारी होगी और दोस्तों किशी भी प्रकार की यात्रा यसमें ना ही करें तो आपके लिए यसमें अच्छा रहने वाली है इसको प्राहत दोस्तों यसमें आपके लिए शमोंगे आपको बता दे कि यसमें आप अधिक शकार्तमक या फिर अधिक नकार्तमक भी हो शकती है इसलिए दोस् इसको इन व्यक्तियों पर बिल्कुल विश्वास न को रहें और किसी से लड़ाई जगड़े करते करने स्वेश में आप शाहधार नहीं यह आपके लिए बैतर होंगे और इसकी प्राद दोस्वेश में आपके लिए शमयोंगे आपको बता दे कि किसी भी निद्ले को लेने म दिल की अपेक्चा आपको अपने अंदर आत्मा का आवाज सुनना चाहिए दोस्वेश आपका कर्म और प्रुशार्थ आपके हर काम में शफलता और प्लब्दी परदान करने वाला है तो सो घर की गतिवद्यों में भी आपका शयों के समय रहने वाले हैं और इसको आपके लिए शुमय होंगे दोस्वेश आपके उपर अपया शावी हो शकता है जिसकी वज़र से शकार्तमक हो रही गटनाओं में भी कुछ नकार्तमक बातें आप ढूंड लेंगे दोस्वेश आपके अंदर बढ़ रहे डर की वज़र से आप आगे बढ़ पाना आपके थोड़ा सा मुश्किल भी होगा मान से जिरता प्राप्त करने के लिए हनुमान चले शा का पार्ट करना यह श्मय आपके लिए लाब दायक रहने वाले हैं और इसको प्राहत दोस्वेश आपके दिंचिर्या के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दे कि कोई भी काम जल्दवाज में ना करके पहले उसके सारे पहलू पर अच्छे तरह से सोच बिजार कर ले क्योंकि दोस्तों शमय को अनुकुल बनाने के लिए कुछ मेनत करने पड़ेगी विद्यार्थियों को भी परतिस परदा शमंदी कारियों में शफलता मिलेगी आपके आत्मीश्व के सामने अने से आर्थिक स्तिती भी थोड़ा बिगड़ सकती है दोसों यह में चैचेरे भाईयों के साथ समंदों में थोड़ा सा खटा वा सकता है तो दोसों इनसे आप भजने की कुछिश करें यह आपके लिए बहतर रहने वाले हैं और इसको प्राहन दोसों में मांसिक भी रहेगी कि जिसबी बात को आप ठाल लेंगे उन्हें पूरा करने में आप शबल्दा भी प्राप्ट करेंगी और इसकी प्राहन में आपको बदा दें बागवानी तथा प्रकिर्दी के समय प्रह के रोईतित करें इसे दोस्तों में मत्रीक सुकून की प्राप्ति होगी अपनी परतिभाओं को और अधिक निखारने का प्रयाश करें दोस्तों के शाद भी बैतरी शमय वैश में वहतित होगा इसको प्राद दोस्तों में घर में किसी बात को लेकर माहल में कुछ अलगाओ की स्थिति आश्वकती है प्राद दोस्तों आपका शायों को वैस्ता को शमाल लेगा अपने सोभाओं में सजटता वपिर लचिला पन बना कर रखे युवर्ग अपने टार्गेट को हशिल करने के लिए और अधिक परयाश करें और इसको प्राद दोस्तों येश में आपको लिए शमयोंगे आपको बता दे कि किसी एक काम पर ही पूरी तरसी निवर होने के वज़ाशे काम शमदित गती में कुछ थोड़ा सा कमी भी आशकता है पेसे की चिंदा येश में आपको थोड़ा सा सता भी शकता है परिवार से दूर रहना आपके लिए आपके अंदर हम जो है सिक नेस की भावनाय ला सकता है दोस्तों ये जो आपके लिए शमयोंगे आपको पता दे कि पुरण मित्रों के साथ बदलते हुए रिस्तियों को देख कर आपको दुखी भी होना पड़ सकता है दोस्तों ये शमयों बिगड़े वे शम्बंदों को अधिक प्रतन करके ठीक करने की कोशिश ना करें ये आपके लिए बैतर होंगी अपने दोस्तों भविश में कारी करने के लिए अपने ध्यार को अपने कारियों के परती केंदित रखें और भविश में आप अच्छी सफलताओं को प्रावत करने वाले हैं और इश्क प्रावत उस यश्में अगर आपकी केरेर को लेकर बात करें तो दोस्तों आवश्यक कारियों में कुछ रुकावटें भी आश्रकती है यश्में गरा इस्तितियां आपके पक्ष में उतना नहीं है जितना आप सोच रहे हैं इसलिए दोस्तों धहरी बनाकर रखना आपके लिए इसमें उचित रहेगा उचित समय आने पर शमस्या स्वाता ही हलो जाएंगी यश्में महत्पूल कारियों को जो है पहले पूडा करने का पर्याश कर ले यह आपके लिए बेहतर होंगे और इश्क्यप्राण दोस्तों यश्में आपके केरयेट के लिए जिसमें होगी दोस्तों आपको बताते हैं कि जल्दी वा फिर ज्यादा मुनाफा कमाने के चकर में किसी परकार के अनितिक कारे में रूची ना ले वाविशाय में जो विस्तार शमंदी विजना में बना रहे हैं दोस्तों उस पर ध्यारी तथा गर्मिटा से कारे करने की जरूरत होंगी और इसके प्राण दोस्तों इसमें आपके वाविशाय के लिए समय के लिए आपको बता दे कुछ शमय के लिए उची समय का इतजार आपको करना जरूरी होगा और इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दे कि मिडिया अत्मा पहुंद दोबारा आपको कोई महत्मुन अनुमन भी अर्थ में प्राप्त हो सकता है आर्थि की सित्ती भी इसमें थोड़ा सा बहतर होने वाली है इसके प्राप दोस्तों आपको यह अगर आपकी लव लाइक कलकर बात करें तो दोस्तों पारेवरे शडूर्ष्यों के बीच उची तालमिल बनाकर रखने से घर की उज्जार सकात्मुख बने देगी पति-पत कि पती-पतिनी दोनों का घर और वाफशाय में समज़ेस बना कर रखना पारिवरिक वो पिर आपसे समंधों को और दिक मदूद बना कर रखेगा विवातर समंधों से यह समीं आप दूर रहें या आप के लिए बहतर होंगे और इश्क्य प्राहन दोस्तों ये शमय आपके लव लाइफ के लिए शमय होगी आपके पारिवरिक जीवन के लिए शमय होगी दोस्तों आपको बता दे कि पती पत्नी की बीच रोमेंटिक शमन रहेंगे प्रंतु अपने टोका टाली वाले स्वभाव को थोड़ा बदलने का प्रयाश करें ये आपके लिए शमय बहतर होने वाले हैं और इश्क्य प्राहन दोस्तों घर में भी उचित शमय वहधित करने शेव पारिवरिक लोगों की खुशी में आप सामिल हो सकते हैं तथा उचित समाझे सुभी शमय बना रहेगा प्रेम शमन्दों में शमय प्रग दोस्तों ये शमय आपके श्वास्त के लिए शमय होंगे दोस्तों आपको बता दे कि पिछले कुश्ट में से चल रही शारिक परिशानी ये खत्म होगी और आप काफी हद तक रहात में शुद करेंगी प्रण्दों अभी श्वास्त का आपको ध्यान रखना चाहिए कि दो दोस्तों मोसम का प्रभाव आपके उपर हो शकता है अंत में दोस्तों स्वास आपका उत्तम होगा ये शमय अत्यदिक सर्दी से अपना बचाव करें ये आपके श्वास्त के लिए शमय बहतर होंगी दोस्तों ये शमय आपका भागी शली रंग रेगा वेंगनी और भागी शली अगरेगा साथ